आज हम जानेंगे zinc के बारे में। जस्ता यानी zinc, यह एक रासायनिक तत्व है जिसका प्रतीक Zn और परमाणु क्रमांक 30 है। यह एक नीला सफेद धातु है जो कमरे के तापमान पर भंगुर होता है, लेकिन 100 150 डिग्री सेल्सियस पर गर्म होने पर लचीला हो जाता है। जस्ता के कुछ प्रमुख गुण, उपयोग, खनिज स्रोत इस प्रकार हैं। गुण, जिसमें पहला है संक्षारण प्रतिरोध। जस्ता उच्च संक्षारण प्रतिरोध वाला धातु है, विशेषकर अन्य धातुओं की कोटिंग के लिए। दूसरा, चालकता। यह धातु विद्युत और तापीय चालकता के गुण रखता है। तीसरा, गठनशीलता। यह अन्य धातुओं के साथ आसानी से मिश्रित हो जाता है। उपयोग। पहला उपयोग, गैल्वनाइजेशन। जस्ता का सबसे आम उपयोग इस्पात और लोहे को जंग से बचाने के लिए गैल्वनाइजिंग में होता है। इस प्रक्रिया में जस्ता की पतली परत धातु की सतह पर चढ़ाई जाती है। दूसरा, मिश्र धातुएं। पीतल जो जस्ता और तांबा का मिश्रण और अन्य मिश्र धातुएं बनाने के लिए जस्ता का उपयोग होता है। तीसरा, बैटरियां। जस्ता का उपयोग विभिन्न प्रकार की बैटरियों में होता है, जैसे कि जस्ता कार्बन और जस्ता एयर बैटरियां। चौथा, रासायनिक उद्योग। जस्ता का उपयोग विभिन्न रासायनिक प्रक्रियाओं और उत्पादों में किया जाता है, जैसे कि पेंट, रबर और प्लास्टिक में। पांचवां, दवाइयां और पोषण। जस्ता एक आवश्यक खनिज है और इसे पोषण अनुपूरक के रूप में भी उपयोग किया जाता है। यह मानव स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है और विभिन्न एंजाइमों के कार्यों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। खनिज स्रोत। जस्ता के प्रमुख खनिज स्रोत स्फैलेराइट, जिसे zinc ब्लेंड भी कहते हैं, और स्मिथसोनाइट हैं। जस्ता के प्रमुख उत्पादक देश चीन, पेरू, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अमेरिका हैं। जैविक महत्व। जस्ता एक महत्वपूर्ण खनिज है जो मानव स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। यह विभिन्न जैविक प्रक्रियाओं में भूमिका निभाता है, जैसे कि प्रतिरक्षा प्रणाली। जस्ता प्रतिरक्षा प्रणाली के सही कार्य के लिए आवश्यक है। प्रोटीन और डीएनए संश्लेषण। यह प्रोटीन और डीएनए के निर्माण में मदद करता है। चोट भरना। जस्ता चोटों के भरने और ऊतक की मरम्मत में मदद करता है। विकास। यह बच्चों और किशोरों के सामान्य विकास के लिए महत्वपूर्ण है। जस्ता एक बहुमुखी और महत्वपूर्ण धातु है जिसका उपयोग विभिन्न उद्योगों और जैविक प्रक्रियाओं में होता है। इस तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।